Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये पैटर्न बनाने में। आप अपने मनपसंद किसी भी प्रोजेक्ट में इसको बना सकती हैं। बच्चों के Sweater में, बड़ों के Sweater में, Cardigan, Jacket, शॉल, जहाँ चाहे आप इसको डाल सकती हैं। तो देखिए, ये है राइट साइड इस पैटर्न का और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें फाइव के मल्टीपल फंदे चाहिए। Five plus five plus five plus two plus two extra edge stitch के लिए। यहाँ पे मैंने five plus five plus five plus five plus two plus two extra edge stitch यानी टोटल ट्वेंटी फोर फंदे लिए हैं इस पैटर्न को बनाने के लिए। राइट साइड से हमारा ये पैटर्न स्टार्ट होगा तो फर्स्ट रो राइट साइड, पहला फंदा एज स्टिच उतार लेंगे, ऊन अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक दो, ऊन पीछे करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक दो और ये तीन, इन तीन फंदों को एक संग इस तरीके से पीछे की तरफ लेके सीधा बना देंगे। तीनों फंदे एक साथ इस तरह से। अब फिर से यार्न यार्न ओवर करेंगे, उल्टा बिनना है तो अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बनाएंगे। तो देखिए ये हमारा पैटर्न है, दो फंदे उल्टे, यार्न ओवर, तीन का एक यार्न ओवर। अब दो उल्टा हमने बनाया, इन्हीं को हम रिपीट करेंगे तो ऊन पीछे, यार्न ओवर, एक दो तीन, इन तीन फंदों को इस तरीके से बैक की तरफ से ऐसे हम तीन का एक बना लेंगे। ऊन अपनी तरफ, यार्न ओवर, यानी कि सिलाई पे फंदे लपेट लेंगे। तो अब देखिए दो उल्टे और ये तीन, इन्हीं को रिपीट करते जाना है। हमारा रो का ये है फर्स्ट रो डिजाइन का, तो इसको हम इस तरीके से बनाएंगे। दो उल्टा, ऊन पीछे, यार्न ओवर, एक दो तीन, ऐसे पीछे की तरफ से सीधा बिन लेंगे, ऊन अपनी तरफ करेंगे और यार्न ओवर करेंगे। आगे हमको उल्टा बनाना है तो दो उल्टा, ऊन पीछे करके यार्न ओवर करेंगे। जब हमको सीधा बिनना होता है तो हम ऊन पीछे करके यार्न ओवर करेंगे नेक्स्ट फंदे में, और अगर नेक्स्ट फंदा हमको उल्टा बिनना है तो हम ऊन अपनी तरफ करके यार्न ओवर करेंगे। तो अभी हमें तीन सीधा बनाना है एक साथ, तो एक दो तीन। तो मैंने ऊन पीछे करके यार्न ओवर कर लिया था सिलाई पे, और ये हम तीन फंदे का एक फंदा बैक लूप से कर देंगे। ऊन अपनी तरफ, यार्न ओवर। लास्ट में दो उल्टा इस डिजाइन को एडजस्ट करने के लिए, और लास्ट फंदा हमारा एज स्टिच। रॉन्ग साइड से जो फंदे जैसे हैं उनको हम उसी तरीके से बनाएंगे। तो एज स्टिच इसको उतार के ऊन पीछे करेंगे, दो सीधे फंदे और तीन उल्टे फंदे। तो ये देखिए, ये जो जाली हमने यार्न ओवर किया था, ये जो तीन का एक किया था और ये यार्न ओवर। तो ये देखिए दो सीधा तीन उल्टा, इन्हीं फंदों को रिपीट करेंगे सेकेंड रो रॉन्ग साइड से। तो दो सीधा तीन उल्टा, दो सीधा तीन उल्टा, दो सीधा तीन उल्टा, लास्ट में दो सीधा और एज स्टिच उल्टा। Third row right side, edge stitch उतार लेंगे, ऊन अपनी तरफ करके दो उल्टे फंदे। ये दो उल्टे फंदे राइट साइड से हर बार उल्टे और रॉन्ग साइड से सीधे ही बनेंगे। ऊन पीछे करेंगे। अब देखिए ये जो तीन फंदा हमने तीन का एक किया था, तो इसका पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे, फिर से यार्न ओवर करेंगे और ये दो फंदे यहीं से बिना पलटे पीछे की तरफ इसको हम दो का एक कर देंगे। ये देखिए इन्हीं को हम रिपीट करेंगे। एज स्टिच है ये, इसके बाद दो उल्टा और ये तीन फंदे एक सीधा, यार्न ओवर और दो का एक बैक लूप से, दो उल्टे फंदे, उन पीछे एक सीधा, यार्न ओवर और ये दो का एक पीछे की तरफ से ऐसे। एक बार फिर से दो उल्टे फंदे, उन पीछे एक सीधा, यार्न ओवर और ये जो दो फंदे हैं ऐसे पीछे की तरफ से इसको हम दो का एक कर देंगे।
ऊन अपनी तरफ, दो उल्टा, ऊन पीछे, एक सीधा, यार्न ओवर, दो फंदे एक संग, दो का एक, ऊन अपनी तरफ, दो उल्टे फंदे, एज स्टिच सीधा। थर्ड रो कंप्लीट हो गया हमारा। फोर्थ रो फिर से जो फंदे जैसे हैं उनको हम वैसे ही बनाएंगे। तो एज स्टिच उतार के ऊन पीछे, दो सीधा और तीन उल्टा, एक, दो और तीन। ये देखिए इन्हीं को रिपीट करेंगे, दो सीधे फंदे और तीन उल्टे फंदे, दो सीधा, तीन उल्टा, दो सीधा, तीन उल्टा, दो सीधा, तीन उल्टा, दो सीधा, एज स्टिच उल्टा। तो ये हो गई हमारी चार सिलाई कंप्लीट। पांचवी सिलाई नॉर्मल जो फंदे जैसे हैं उनको हम वैसे ही बनाएंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच हमने उतार लिया, दो उल्टा और तीन सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, जो फंदे जैसे हैं उनको वैसे ही बना देना है। राइट साइड पांचवी सिलाई यानी फिफ्थ रो। तो दो उल्टा तीन सीधा, पांच फंदे जो हैं हमारे पैटर्न के, दो उल्टा तीन सीधा, दो उल्टा तीन सीधा, लास्ट में दो उल्टा और एज स्टिच सीधा। छठवीं सिलाई, पहला फंदा एज स्टिच उतारेंगे। ये हमारी फाइनल रो है, यानी छह सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। तो जो फंदे जैसे हैं उनको हमें वैसे ही बना देना है। तो दो सीधा तीन उल्टा, दो सीधा तीन उल्टा, दो सीधा तीन उल्टा, दो सीधा, तीन उल्टा, लास्ट में दो सीधा और एज स्टिच उल्टा। तो ये हो गई छः सिलाई हमारी यहाँ पे कंप्लीट और ये हमारा पैटर्न यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए, अब यहाँ से फर्स्ट रो फिर से रिपीट करेंगे। तो एज स्टिच उतार के देखिए दो उल्टा। अब देखिए ये तीन फंदे सीधे हैं, ऊन पीछे करेंगे यार्न ओवर करेंगे क्योंकि हमको सीधा बनाना है। तो अब ये एक, दो और ये तीन फंदे ऐसे पीछे की तरफ से लेके तीन का एक करेंगे इस तरीके से, ऊन अपनी तरफ यार्न ओवर। इन्हीं पांच फंदों को रिपीट करना है हमें। तो फिर से देखिए, दो उल्टा, ऊन पीछे, यार्न ओवर, एक, दो, तीन, इसको हम ऐसे बनाएंगे, ऊन अपनी तरफ, यार्न ओवर, दो उल्टा, ऊन पीछे, एक, दो और ये तीन फंदों को सीधा बनाएंगे और यार्न ओवर करेंगे पहले, सीधा एक साथ, ऊन अपनी तरफ, यार्न ओवर, दो उल्टा, यार्न ओवर, एक, दो, तीन, पीछे के तरफ से तीन का एक, ऊन अपनी तरफ, यार्न ओवर और दो का, सॉरी दो उल्टा और लास्ट में एज स्टिच हमारा सीधा। तो देखिए ये इस तरीके से हमारा बंधा बंधा पैटर्न आएगा। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ से हमारा नेक्स्ट पैटर्न स्टार्ट हो गया। फिर अगली सीधी सिलाई में एक सीधा बनाएंगे, यार्न ओवर करके सिर्फ दो का एक करेंगे। फिर पांचवी सीधी सिलाई में तीन सीधा, दो उल्टा। ये देखिए यही है हमारा पैटर्न, छह सिलाइयों का ये पैटर्न है। मुझे उम्मीद है कि ये पैटर्न आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको ये पैटर्न पसंद आता है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।